Hello students and welcome to Roshi's Education Point. आज हम पढ़ेंगे मोहक हिंदी व्याकरण class three chapter three chapter का नाम है मात्राएँ। हिंदी भाषा में हर वर्ण के लिए एक चिन्ह निश्चित है, जैसे आ, ई, ए आदि। हिंदी वर्णमाला के सभी व्यंजनों में अस्वर मिला होता है। क्या बोला यहाँ पे कि जितने भी व्यंजन हैं सब में अस्वर पहले से ही मिला होता है। अगर आपको प बनाना है तो इस प के साथ हलंत लगा रहता है और साथ में जुड़ता है अ, तभी जाके हमारा प बन पाता है। उसी तरीके से ये है त त के नीचे लगा है हलंत, फिर है ई। ई लगने के बाद ही ये बनता है ती। अतः स्वरों और व्यंजनों के, स्वरों को व्यंजनों के साथ लिखते समय स्वर पूरे नहीं लिखे जाते, बल्कि इनके चिन्ह व्यंजनों के साथ लिखे जाते हैं। स्वरों का यह बदला रूप ही मात्रा कहलाता है। हम क्या करते हैं, जो व्यंजन होते हैं उन्हें कभी भी हम अकेला नहीं लिखते हैं, हम इन्हें स्वर के साथ जोड़कर ही लिखते हैं। त के साथ जब ई की मात्रा लगेगी तो बन जाएगा ती। प के साथ जब उ की मात्रा लगेगी तो बन जाएगा पू। व्यंजन के साथ लगने वाले स्वर के विशेष चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। जब भी हम किसी व्यंजन के साथ किसी स्वर का कोई चिन्ह लगा दें, उसी को हम मात्रा बोलेंगे। हिंदी वर्णमाला में सभी स्वरों की मात्राएँ निश्चित होती है। अ को छोड़कर प्रत्येक स्वर की मात्रा होती है। अब स्वर की सबकी मात्रा होती है, किसमें नहीं होती है? अ में मात्रा नहीं होती है, तो अ की कोई मात्रा नहीं होती है। तो अगर क एक व्यंजन है, उसमें हमने अ जोड़ा तो क और अ से बना है क। उदाहरण है कमल, कलम। अब है ये आ। आ की मात्रा इस तरीके की होती है, तो क में जब हमने आ की मात्रा जोड़ी तो बन गया है का। इससे बने शब्द हैं काल, काम। अगला देखिए ई की मात्रा, यह है छोटी ई। छोटी ई की मात्रा इस तरीके की होती है। क में जब हमने छोटी ई की मात्रा जोड़ दी तो ये बन गया की। की से बने शब्द हैं किसान, कितना। फिर आता है बड़े ई की मात्रा। बड़े ई की मात्रा कुछ इस तरीके से लगाई जाती है। क के साथ जब हमने बड़े ई की मात्रा लगा दी तो बन गया की। की से बने शब्द हैं कील, कीमत। फिर आती है ऊ की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा। क के साथ जब हमने छोटे ऊ की मात्रा लगा दी तो बन गया कू। कूली, कूल।
फिर है बड़े ऊ की मात्रा। बड़े ऊ की मात्रा का चिन्ह इस तरीके से होता है। क में जब हमने बड़े ऊ की मात्रा लगाई तो मात्रा के साथ ये बन गया कू, कूच, कूप। अब आता है र ऋषि का। री ऋषि की मात्रा इस तरीके की होती है। क के साथ जब री ऋषि की मात्रा लगती है तो बन जाता है क्र, कृपा, कृषक। फिर आता है ए। ए की मात्रा इस तरीके की होती है। क के साथ जब ए की मात्रा लगती है तो बन जाता है के, केला, केवल। ए, ए की मात्रा इस तरीके की होती है। क के साथ जब ए की मात्रा लगती है तो बन जाता है कै, कैसा, कैदी। ओ, ओ की मात्रा कुछ इस तरीके की होती है। क के साथ जब ओ की मात्रा लगती है तो बन जाता है को, कोमल, कोयल। औ, औ की मात्रा कुछ इस तरीके की होती है। क के साथ जब औ की मात्रा मिलती है तो बन जाता है कौ, कौर, कोआ। उपरोक्त ग्यारह स्वरों की मात्रा के अतिरिक्त निम्न चार वर्ण भी मात्रा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। अब ये चार क्या हैं? ये वर्ण हैं और इन्हें भी हम मात्रा की तरह ही यूज़ करते हैं। पहला है अंग। अंग की मात्रा होती है ये वाली। क के साथ जब अंग की मात्रा लगती है तो बन जाता है हमारा शब्द पंखा, हंस। अह, अह की मात्रा जब क के साथ लगे तो बन जाता है अतः, प्रायः। इसी तरीके से अ जब क के साथ मिल जाए तो बन जाता है आँख, पाँच। औ, क के साथ जब औ की मात्रा मिल जाए तो बनता है डॉक्टर, कॉलेज। उपरोक्त सभी मात्राओं के अतिरिक्त कुछ शब्दों के नीचे बिंदु लगाई जाती है। यदि हम इन शब्दों के नीचे बिंदु नहीं लगाते तो उनका उच्चारण तथा अर्थ दोनों ही बदल जाता है। अब कुछ ऐसे शब्द हैं जिनके नीचे बिंदी लगानी ज़रूरी होती है। बिना बिंदी लगाए इन शब्दों का जो अर्थ होता है वो बदल भी सकता है, जैसे जंजीर, जख्म, फ़कीर, बाजार, कागज़, कर्ज, फन, राज आदि। फिर आता है र का प्रयोग। र में उ और उ की मात्रा नीचे नीचे नहीं बल्कि दाईं तरफ बीच में लगाई जाती है। अब ये जो उ की मात्रा है इसको नीचे ना लगा के हम लोग बीच में लगाते हैं। छोटे उ की मात्रा यानी कि रुपया, गुरु, रुचि, इन सभी में र के बीच में मात्रा लगती है। उसी तरीके से जो बड़ा रू होता है उसकी मात्रा भी बीच में से ही लगाई जाती है। रूप, रूठना, शुरू।
र का व्यंजनों के साथ प्रयोग। जब र किसी व्यंजन के बाद आता है, तब वह उस व्यंजन के नीचे लगाया जाता है। अगर र अकेला आए, जब तो मात्रा उसके बीच में लगाई जाएगी, लेकिन अगर र एक व्यंजन के बाद आए तो इसको नीचे लगाया जाता है, जैसे प्रकाश, क्रय, भ्रम, प्रेम। तो ये प में ये र की मात्रा है नीचे। आगे देखते हैं, जब र किसी व्यंजन से पहले आता है तब वह उस व्यंजन के ऊपर लगाया जाता है। अगर बाद में आता था तो नीचे लगता था, लेकिन अगर पहले आए तो ऊपर लगा देते हैं, जैसे सूर्य, कर्म, धूर्त, वर्षा। ट, ठ, ड और ड के बाद यदि र आता है तो वह इस तरह लगाया जाता है। ट्रक, ड्रम, ट्रेन, ड्रामा। ये कुछ ऐसे हैं जिनके पीर जो हमने अभी बताया कि ऊपर लगता है या नीचे लगता है, इनमें तो ये अलग से ही लगता है। फिर र ऋषि की मात्रा हमेशा व्यंजन के नीचे लगती है। कृपा, कृष्ण, कृषक, कृपाण। तो ये थी हमारी कुछ मात्राएं। अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। Thank you so much.